मेरा नमस्कार। आज Mahadev classes में मैं आपके सामने लेकर आई हूँ anjli Ila Menan। आप सभी से अनुरोध है कि आप मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। तो आज हम जो है आज बताने वाले हैं, जैसा कि आप जान ही गए होंगे, तो हम आज बताने वाले हैं anjli Ila Menan के बारे में। किसके बारे में? anjli Ila Menan के बारे में। तो anjli Ila, Ila Menan जो थी, इनका जन्म जो था जुलाई 1940 में हुआ था। कब हुआ था इनका जन्म? जुलाई 1940 में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? पश्चिम बंगाल के बुरनपुर में। कहाँ पर हुआ था? पश्चिम बंगाल के बुरनपुर में। कब हुआ था? 1940 में। कौन से महीने में? जुलाई में। कहाँ हुआ था? पश्चिम बंगाल के बुरनपुर में हुआ था। इनकी जो शिक्षा थी कहाँ से हुई थी? इनकी जो शिक्षा थी वो जे जे स्कूल ऑफ आर्ट से हुई थी। तो इस तरह से आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ये जो अंजलि जी, anjli Ila Menan है, इनकी शिक्षा कहाँ से हुई थी? तो आपका आंसर होगा J J school of art and craft Mumbai. कहाँ से? J J school of art Mumbai से। इनका जो म-, था माध्यम का क्या था? तो इनका जो माध्यम था मेसन साइट हार्ड बोर्ड पर तेल, यानी हार्ड बोर्ड पर तेल माध्यम था इनका। क्या सा? यानी बोर्ड, हार्ड बोर्ड पर तेल माध्यम था। तो क्वेश्चन है, यहाँ से आपसे एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि anjli Ila Menan का माध्यम क्या था? तो आपका आंसर होगा हार्ड बोर्ड पर तेल चित्रण। ठीक है, अगला था, अगला है इन पर किन किन कलाकारों का प्रभाव था? तो इन पर जो था एम एफ हुसैन का, अमृता शेरगिल का और मोद-, मोदी ग्लियानी क्या, मोदी ग्लियानी का इन पर प्रभाव था। तो यहाँ भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि anjli Ila Menan पर किसका प्रभाव था, तो एक दे देंगे या इन तीनों को दे देंगे और फोर अगला डाल देंगे कि इनमें से इ-, अलग का कि किसका प्रभाव नहीं था, तो आपको नहीं वाला चूज करना होगा। इस तरह से यहाँ पर क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। सन उन्नीस सौ उनसठ से इकसठ में इन्हें जो है फ्रांस से एक छात्रवृत्ति मिली थी। क्या, क्या मिली थी? इकसठ में जो है जहाँ पढ़ाई की इन्होंने, तो इन्हें फ्रांस से एक छात्रवृत्ति मिली थी शिक्षा ग्रहण करने के लिए। फिर ये यहाँ से जो है शिक्षा ग्रहण करने के लिए पेरिस चली गई। कहाँ पर चली गई? पेरिस चली गई। पेरिस में जो था इकोल the बोयोक्रस, इकोल द बोयोक्रस आर्ट्स से जो है इन्होंने शिक्षा ग्रहण की थी। कहाँ से शिक्षा ग्रहण की थी? द इ-, इ-, इन्होंने शिक्षा ग्रहण की थी इकोल द बोयस आर्ट्स, आर्ट्स से जो है इन्होंने शिक्षा ग्रहण की थी। फिर जो था फिर इनका विवाह जो था, इनका विवाह जो हुआ वो राजा मेनन से हो गया। फिर उसके बाद शिक्षा के बाद इनका विवाह जो था वो राजा मेनन नामक व्यक्ति के साथ हो गया। तो फिर इनका जो मतलब ये क्या क्या थे, ये चित्रकार होने के साथ साथ म्यूरलिस्ट भी थी, यानी भित्ति चित्रण भी किया करती थी। तो एग्जामिनर आपसे पूछा पूछ सकता है कि ये चित्रकार होने के अलावा क्या थी, तो ये चित्रकार होने के अलावा म्यूरलिस्ट भी थी, यानी भित्ति चित्रण भी करती थी। फिर जो है पद्मश्री सम्मान जो था इन्हें 2000 में इनको क्या मिल गया, पद्मश्री सम्मान मिला। तो ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है, यहाँ से आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है बिल्कुल कि आ, anjli Ila Menan को पद्मश्री पुरस्कार कब मिला, तो आपका आंसर हो होगा सन 2000 में। anjli Ila Menan को कालिदास सम्मान कब मिला, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो आप बताएंगे 2018 में। तो 2018 में जो है इनको कालिदास सम्मान जो मिला था। फिर इसके बाद जो है लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड, फिर इन्हें एक जो है लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड भी मिला, जो मिला था 2013 में। कब मिला था? दो हज-, इनको जो मिला था दो, दो हज़ार तेरह में। कब मिला था? 2013 में जो था इनको लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड भी मिला है। और इनकी जो सब, सबसे प्रमुख इनकी जो एक चित्र श्रृंखला है जो प्रमुख है वो है म्यू म्यूट्यूनसन सस, म्यूट्यूनसस जो इनकी है सबसे प्रसिद्ध चित्र श्रृंखला है। फिर इन्होंने कुछ चित्र भी बनाए हैं जो इस प्रकार है। तो इन्होंने एक चित्र बनाया था बीमार की देखभाल करती मदर टेरेसा, यानी बीमार व्यक्ति की देखभाल करती हुई मदर टेरेसा। मदर टेरेसा को तो आप सही करते सभी जानते ही होंगे। अगला चित्र था इनका चेयर, चेयर अगला चित्र था चेयर जो इन्होंने बनाया था 1986 में। कब बनाया था? 1986 में। अगला था नंदिता चित्र, इनका क्या था? नंदिता, जो इन्होंने बनाया था 1983 में। फिर अगला था इनका मालाबार, क्या था? मालाबार, जो बनाया था इन्होंने 1978 में। कब बनाया था? 1978 में। कब बनाया था? 1978 में। कौन सा चित्र बनाया था? मालाबार। फिर इनका एक चित्र था man with a red chair, यानी लाल कुर्सी के साथ व्यक्ति, इसको हिंदी में पूछ लेते। ये कब बनाया था इन्होंने? ये बनाया था 1987 में। कब बनाया था? 1987 में। ड्रीम, ड्रीम चित्र जो था ये भी इन्होंने उन्नीस सौ सतहत्तर, ये बनाया था इन्होंने 1977 में। शक्ति, एक चित्र बनाया था शक्ति इन्होंने, जो किसमें बना हुआ था? फाइबर ग्लास में। किसमें बना हुआ था? फाइबर ग्लास में। ये बनाया था इन्होंने 1991 को। ये यहाँ मिसप्रिंट हो गया, ठीक है, इसे काट ले। तो ये बनाया था इन्होंने 1991 को। ये मैंने पहले बता दिया। ये इनकी क्या है? श्रृंखला है, म्यूटेशन, ठीक है, ये क्या है? श्रृंखला है।
श्रृंखला है इनकी, ठीक है। फिर इनकी जो प्रथम प्रदर्शनी इन्होंने कब लगाई थी, तो इनकी जो प्रथम प्रदर्शनी थी वो उन्नीस सौ अट्ठावन में लगी थी। कब लगी थी? उन्नीस सौ अट्ठावन में लगी थी। इनके चित्र जो हैं कहाँ पे है? राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय में है। और जो है इनके एक्सेस म्यूजियम और जो बाकी चित्र हैं इनके पी, पिबाड़ी, क्या था? पिबाड़ी में, कहाँ पे? पीबाड़ी, पिबाड़ी में जो था वहाँ एक्सेस म्यूजियम चंडीगढ़ में स्थित है, ठीक है। कहाँ पर है? एक्सेस म्यूजियम चंडीगढ़ में स्थित है। फिर जो है इनको जो है एक पुरस्कार मिला था, दयावती मोती पुरस्कार। कौन सा पुरस्कार मिला था? दयावती मोदी पुरस्कार, ये इनको मिला था दो हज़ार तेरह में। कब मिला था? दो हज़ार तेरह में। तो एक बार इन इसके साथ साथ जो है अब हम मैं अपनी वाणी को विराम देती हूँ और आप सभी को ये क्लास अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर करें। धन्यवाद। जय माता दी।